नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम जानने की कोशिश करेंगे इंडिया सबमरीन स्ट्रेंथ क्या है। बेसिकली हमारे इंडियन नेवी के पास कितने ऑपरेशनल सबमरीन्स हैं, इसके साथ साथ हमारे सबसे बड़ा हेडेक चाइना, चाइनीज़ नेवी के पास भी कितने सबमरीन्स हैं, इनकी कैपेबिलिटी क्या है, ये भी हम डिस्कस करेंगे। आजकल सबमरीन से रिलेटेड काफ़ी न्यूज़ आ रहा है। रिसेंटली कुछ नेवी ऑफिशियल्स पकड़े भी गए थे कुछ पेपर लीकेज केस में, ये वीडियो हमने कवर भी किया था रिसेंटली। तो आज हम सबमरीन स्ट्रेंथ के बारे में बात करेंगे। आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों, how many submarines does India have. देखिए इंडियन नेवी के पास दो तरह की सबमरीन्स है, एक है डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स, दूसरा है nuclear powered submarines. As of now India has 15 conventional diesel electric submarines. इन्हें हम एस एस के करके क्लासीफाई करते हैं। बेसिकली हल क्लासिफिकेशन नंबर है एस एस के। तो डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स 15 है हमारे पास और 1 न्यूक्लियर बैलिस्टिक सबमरीन है जिसे हम S S B N classify किया हुआ है, ठीक है। And conventional diesel electric submarines में 4 आर शिशुमार क्लास। देखिए नेवी में जितने शिप्स होता है, सबमरीन्स होता है, ये सब एक एक क्लास में डिवाइडेड है। तो हमारे जो कन्वेंशनल डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स है इसमें से 4 शिशुमार क्लास के हैं, which were bought and then built in India in collaboration with Germans. देखिए ये हमने जर्मन से खरीदा था, फिर इधर आके काफ़ी सारे मॉडिफिकेशंस वगैरह किया, तो बेसिकली जर्मनी के साथ कोलैबोरेट करके हमने बनाया था Shishumar class. 8 are Kilo class और Sindhu Ghosh class bought from Russia including erstwhile USSR. ठीक है, इसमें से 8 जो है वो किलो क्लास है, किलो क्लास नहीं तो सिंधु घोष क्लास आप बोल सकते हो, जो हम रशिया से खरीदे थे। 3 are Kalvari class Scorpene submarines built at India's Mazagon Dock in partnership with France Naval Group earlier called DCNS। ठीक है, तो 3 जो है कलवरी क्लास स्कॉर्पियन सबमरीन्स है जो हमारे गोवा में मजगांव डॉक में फ्रांस के एक नेवल ग्रुप है डीसीएनएस, इनके साथ कोलैबोरेशन में बनवाया था। तो अब कितना हो गया, 8 हो गया सिंधु घोष क्लास, 4 हो गया शिशुमार क्लास, 3 हो गया कलवरी क्लास। अब दोस्तों about nuclear ballistic submarine, Indian navy में एक ही nuclear powered ballistic missile submarine operational है, वो है आईएनएस अरिहंत। ये हमने इंडिजीनियसली बनवाया था, मतलब मेड इन इंडिया है। दूसरा INS Arighaat, an upgraded version of Arihant is likely to be commission. और एक nuclear powered ballistic missile submarine commission होने वाला है कुछ ही महीने में, तो हमारे पास 2 हो जाएगा, अभी के लिए एक ही है। तो ये nuclear powered ballistic missile submarine मतलब क्या होता है दोस्तों? इसका मतलब ये है दोस्तों, एक तो इस सबमरीन का इंजन जो है न्यूक्लियर पावर्ड है, न्यूक्लियर एनर्जी से चलता है। दूसरा इनमें बैलिस्टिक मिसाइल इंस्टॉल्ड है, इसलिए nuclear powered ballistic missile submarine. अब क्या क्या प्रोजेक्ट्स है हमारा, कितने सबमरीन हम प्रोड्यूस करने वाला है। देखिए एक 30 ईयर प्लान, 30 ईयर मतलब 2000 से लेके 2030 तक हम 6-6 सबमरीन्स मतलब दो प्रोजेक्ट के थ्रू 12 सबमरीन्स प्रोड्यूस करने वाले हैं।
ये दो प्रोजेक्ट में चलेगा। एक प्रोजेक्ट का नाम है प्रोजेक्ट 75, दूसरा है project 75 I, I for India. तो प्रोजेक्ट 75 एंड प्रोजेक्ट 75 आई के थ्रू हम 12 सबमरीन्स प्रोड्यूस करेंगे in partnership with a foreign original equipment manufacturer. ठीक है, हम कोलैबोरेट करेंगे कोई फॉरेन OEM से, बेसिकली ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर से, तब हम 12 सबमरीन्स प्रोड्यूस करेंगे। अभी तक प्रोजेक्ट 75 में 3 Kalvari class Scorpion submarines deliver हुआ है। ये मैंने आपको पहले ही बोला था, Kalvari class diesel electric submarine है। तो 3 Kalvari class Scorpion submarines already deliver हुआ है प्रोजेक्ट 75 के अंदर, और 3 बचा हुआ है। Project 75 I is set to take off. Project 75 I अभी भी चल रहा है, अभी तक कोई सबमरीन डिलीवर नहीं हुआ है। अब दोस्तों, how many submarines does China have? 2020 के पेंटागन रिपोर्ट के हिसाब से चाइना के पास 4 SSBN है, 4 nuclear powered ballistic missile submarine है, 6 SSN है, न्यूक्लियर पावर्ड है, अटैक सबमरीन है, जिसमें बैलिस्टिक मिसाइल वगैरह फिट नहीं है, वो 6 है। फिर 50 डीजल पावर्ड अटैक सबमरीन है। तो टोटल कितना हो गया? 50 प्लस 4 प्लस 6, 60 हो गया। इंडिया के पास इतना नहीं है। इंडिया के पास कितना है मैंने आपको बताया था, 15 है। India needs more submarines for 2 reason. देखिए, इंडिया को और सबमरीन्स की जरूरत है। एक तो हमारी मैरीटाइम सिक्योरिटी को और इंप्रूव करना है। Second, Chinese are going to positioning a lot more ships and submarines in the Indian Ocean in the coming years. अभी के जियोपॉलिटिकल सिचुएशन देखते हुए ये लग रहा है जितने भी मैरीटाइम बाउंड्री एरियाज में चाइना जो है या फिर चाइनीज नेवी जो है अपने ज़्यादा शिप्स एंड सबमरीन्स डिप्लॉय करने वाला है। तो इंडिया के पास भी उनको काउंटर करने के लिए सबमरीन्स एंड शिप्स तो चाहिए चाहिए। एंड ऊपर से China is giving Pakistan 8 submarines and 4 destroyers. 8 submarine वो पाकिस्तान को दे रहा है, इसके साथ साथ 4 डिस्ट्रॉयड शिप को दे रहा है। डिस्ट्रॉयर एक क्लास ऑफ शिप है जिसमें काफ़ी सारे मिसाइल्स वगैरह फिटेड है। तो 4 डिस्ट्रॉयड शिप देगा और 8 सबमरीन भी देगा चाइना को। तो ये चाइना एक प्रॉक्सी वार चला सकता है इंडिया के अगेंस्ट। प्रॉक्सी वार मतलब चाइना डायरेक्टली नहीं करेगा, पाकिस्तान से करवाएगा। और पाकिस्तान की जो डिफेंस है या फिर डिफेंस टेक्नोलॉजी है उसे चाइना इंप्रूव करेगा। इसी तरह we need to handle that very soon and move on P75I as fast as we can. तो हमारी जो प्रोजेक्ट 75 आई है उसे एकदम फास्ट करके हमें इंप्लीमेंट करना होगा। अब दोस्तों finally why are nuclear submarine so coveted? Diesel electric submarine से कंपेयर करने से न्यूक्लियर सबमरीन्स का जो परफॉर्मेंस है वो काफी एडवांस्ड है। वो क्यों बोलते हैं, इसका रीजंस मैं बताता हूँ। First of all they have infinite capacity to stay dived. कितनी देर के लिए भी वो डाइविंग पोजीशन में रह सकता है, बेसिकली अंडर वाटर। इसका रीजन ये है they are not propelled by batteries. देखिए मैं आपको समझाता हूं, ये जो डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स होता है, मान लीजिए डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है, ये जब सरफेस में रहता है, मतलब इस पोजीशन में जब रहता है, ये चलता है डीजल इंजन से। बेसिकली इनके नीचे जो प्रोपेलर्स होगा वो डीजल इंजन से चलता है। पर जब ये डाइव करेगा, बेसिकली अंडर वाटर जब ये चला जाएगा, तब ये बैटरी से चलता है। तब ये बैटरी का लाइफ तो होगा, मतलब बैटरी का ऐसा होगा ना, 1 घंटे के लिए, 2 घंटे के लिए चला सकता है। जब ये बैटरी का चार्ज खत्म हो जाएगा, ये डीजल इलेक्ट्रिक पावर्ड सबमरीन्स को ऊपर आना पड़ेगा, फिर बैटरी को चार्ज करना पड़ेगा, तब जाके ये आगे जा सकते हैं। बैटरी चार्जिंग मतलब डीजल इंजन से बैटरी चार्ज कर सकता है, पर डीजल इंजन चलाने के लिए इन्हें सरफेस में आना पड़ेगा। पर न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स में ऐसा नहीं है। They are completely propelled by nuclear powered engine, चाहे वो पानी के नीचे हो या पानी के ऊपर हो। तो this submarines only need to come to the surface for replenishing supplies for the crew. अगर न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स को ऊपर आना है, वो किसके लिए आना होगा? जो क्रूज है, इसके अंदर जितने स्टाफ है उनको रिप्लेनिश करने के लिए, बेसिकली उनकी जो फूड सप्लाईज वगैरह देने के लिए, पानी देने के लिए, ये सब के लिए बस ऊपर आना है। नहीं तो इन्हें कितने देर के लिए भी पानी के नीचे वो रह सकता है, क्योंकि ये न्यूक्लियर पावर्ड है। SSNs are also able to move faster underwater than conventional submarines. Conventional submarines मतलब डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन, ठीक है। डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स को कन्वेंशनल सबमरीन्स भी बोलते हैं, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। कहीं कहीं न्यूज़पेपर में आपको सीधे सीधे कन्वेंशनल सबमरीन्स बोलते हैं, तो आप समझ लीजिएगा वो डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स के बारे में बात कर रहा है। तो न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स का जो स्पीड है वो भी ज्यादा है। And all this allows a navy to deploy them at farther distances and quicker. They are like the fighter jets of underwater world. तो ये सब जो परफॉर्मेंस है या ये सब जो इनकी पेक्युलरिटीज है, इसे मैक्सिमम नेवी किस टाइप का इंजन प्रेफर करेगा? न्यूक्लियर इंजन ही प्रेफर करेगा। पर ऑब्वियस ही बात है दोस्तों, इसका कॉस्ट भी उतना ज्यादा ही होगा, है कि नहीं? And they are known as fighter jets of the underwater world. Underwater world के फाइटर जेट्स बोलते हैं न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स को। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको थोड़ा बहुत सीखने को मिला होगा। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस, कमेंट्स आप मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। लेक्चर की PDF एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.